Hello friends, welcome to my YouTube channel the magic recipe. आज मैं आपके लिए chichinda ki sabji की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे snake gourd या फिर चिचड़ा भी बोलते हैं। इसकी सब्ज़ी काफ़ी हेल्दी होती है। चिचिंडा हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और यदि इसे अच्छे से बनाया जाए तो ये खाने में भी बहुत ही testy लगता है। तो इसे कई तरीके से बनाते हैं। तो आज मैं एक अलग तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरीके से बहुत ही मज़ेदार ये सब्ज़ी बनी थी। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया दिख रही हैं। जितनी बढ़िया ये दिख रही है, खाने में ये बहुत ही testy लग रही थी। तो आइए इसकी रेसिपी को देख लेते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को like और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ मैंने दो चिचिंडा लिया है और इसे हम छील लेंगे। तो इस तरीके से आसानी से ये छिल जाता है, जैसे तोरी वगैरह छीलते हैं उसी तरीके से इसे छील के ले लेना है। तो यहाँ देखिए इसे छील कर और धोकर मैंने ले लिया है और अब इसे इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे इस तरीके से गोल गोल या फिर यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा तिरछा करके कट कर रही हूँ, तो इस तरीके से भी काट सकते हैं। इस तरीके से देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और ज़्यादा मोटा टुकड़ा नहीं कट करेंगे, थोड़ा पतला पतला ही इसे रखेंगे जिससे कि पकने में आसानी होगी और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो जो सॉफ्ट है उसका तो हम बीच वाला भाग रखेंगे, लेकिन जिसमें बीज आ गया है उसका बीज हम हटा देंगे। और यहाँ पे देखिए इसे काट के रेडी कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच नमक डाल के और इसे हाथों से अच्छे से
मिक्स करके और इसी तरीके से इसे छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। इसके लिए हम मसाला एक तैयार करेंगे जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है। यहाँ पे मिक्सर जार में मैंने एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच गोल मिर्च पाउडर, थोड़े से गरम मसाले जिसमें दालचीनी, लौंग, इलायची, सहजीरा और बड़ी इलायची है, दो तेज पत्ता, आठ से दस लहसुन की कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च, उसी के साथ दो टमाटर और दो प्याज रफली चॉप करके डाल के और इसका देखिए पेस्ट तैयार कर लिया है। इस मसाले से बहुत ही बढ़िया सब्जी बनेगी। अब मैंने पैन चढ़ा लिया है गैस पे और इसमें डाल दिया है सरसों का तेल, उसी के साथ एक चम्मच जीरा। तो दो तीन चम्मच जितना सरसों का तेल मैंने इसमें लिया है। जीरा चटक गया है। इसी के साथ इसमें जो हमने मसाले पीस के तैयार किए थे उसे डालेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम कवर करके दो तीन मिनट तक पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे मैंने कवर कर दिया है। कवर करके पकाने से ये जल्दी से मसाले हैं पक जाएंगे। तीन मिनट तक मैंने इसे कवर करके पकाया है और यहाँ पे जो है मसाले थोड़े से भुन भी गए हैं। तो जो इस एक्स्ट्रा पानी था वो सूख गया है। अब इसमें हम थोड़े से और मसाले डाल लेंगे और इसी के साथ वो भी मसाले भुन जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला, एक चम्मच आमचूर पाउडर और चौथाई चम्मच के जितना गरम मसाला, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो नमक हमने पहले भी डाला है तो उसके हिसाब से थोड़ा कम ही डालें। और अब इसे अच्छे से मिक्स करके और इन मसालों को अच्छे से भून लेना है।
तो यहाँ पे हम थोड़ी देर और कवर करके इन मसालों को पकाएंगे। कवर करके पकाने से मसाले बहुत ही जल्दी भुन जाते हैं और इनका जो सुगंध होता है बना रहता है, वो ख़त्म नहीं होता। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी देर के लिए और कवर कर दिया है। एक से डेढ़ मिनट तक कवर करके पकाया है। अब इसे हम खोल लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से मसालों को भूनेंगे। तो मसाले अच्छे से भून गए हैं, ऑयल सेपरेट होने लगा है। और यहाँ जो हमने चिचिंडा रखा था उसे हाथों से इस तरीके से निचोड़ देंगे। देखिए पानी निकल रहा है, तो इस तरीके से जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल देंगे हाथों से निचोड़ के। और अब इसे हम मसाले में डालेंगे और कुछ सेकंड तक मसालों के साथ हम इसे भून लेंगे। तो यहाँ पे बस कुछ सेकंड लगेंगे आपको, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है मसालों के साथ। और अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो जो चाय वाला ग्लास होता है उससे दो ग्लास के जितना इसमें हम पानी डालेंगे। थोड़ी देर तक इसे अभी हम पकाएंगे, तो इसमें पानी होना चाहिए तभी अच्छे से ये पक पाएगा। तो यहाँ देखिए अच्छे से मिक्स करके और इसे कवर करके चार मिनट तक मैंने इसे पकाया है। और अब इसका लुक देखिए कितना बढ़िया आया है। जो हमारे चिचिंडे हैं ये पक गए हैं। तो आप इसे इस तरीके से पलटे से दबा के चेक कर सकते हैं कि ये पका है कि नहीं है। बहुत ही जल्दी से ये पक जाता है। यदि आपको कच्चा लगे तो आप थोड़ी देर और इसे पका लीजिए। तो यहाँ पे देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है सब्जी, बहुत ही बढ़िया दिख रही है। इसमें एक छोटा चम्मच जितना कसूरी मेथी डालेंगे, ज़्यादा मत डालिएगा। और या फिर आप हरा धनिया इसमें डाल सकते हैं। सब्जी बनकर तैयार हो गई है। तो आइए इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ, पराठों के साथ, पूड़ी के साथ, जैसे भी आपको पसंद हो एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है और उसी के साथ काफ़ी हेल्दी होती है ये सब्जी। तो बड़े या बच्चे सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी आपको मेरे chichira ki sabji की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। बेल की घंटी को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, जय माता दी।